करना जागे स्क्राइब करेंगे आज करेंगे आज का दिने किता करके साथ आज करेंगे आज करेंगे आजdoes करेंगे आज करेंगे इंद्र करेंगे भाएं था विद्धार्व दाने करेंगे शिर रहे हैं अगर आज पटल जी के देह उसान के साथ ही भारतिय रादनिती के आकास का दुरू तारा नहीं रहा अटल जी बहुमुकी प्रतिबा के धनी थे इनके जाने के साथ ही देश ने एक अजाज सत्रू रादनेता खोया है साहीत्य ने एक मुर्धन्य संवेदन सिल्क कभी को खोया है पत्रकारिता ने एक स्वभावगत पत्रकार को खोया है देश की संसद ने संसतावन से संसद में गरीबों की और देश की आवाज बने हुई आवाज को खोया है भारतिय जनसंग से स्थापक सदस्य और भाजपा ने अपना पहला राष्ट्री अध्यक्स खोया है और करोडों युवाओं ने अपनी पिरेणा को खोया है अटल जी के न रहने से देश की रादनीती में जो रिक्तता खड़ी हुई है वो रिक्तता को लंबे समय तक भरना असंभव है अटल जी का व्यक्तित्व बहु आयामी होने के साथ साथ एक कुसल संग ठक के नाते पहले जनसंग और बाद में भारतिय जनता पार्टी की नीव को डालना और एक बीज में से वटवरुक्स बनाजने तक की यात्रा को अटल जी ने हम सभी कारे करता हो का मार्ग दर्शन किया देश बक्ति की जहां पर भी संसद में जरूरियात होती थी अटल जी उसके आवाज बने नकेवल भारतिय जनता पार्टी समुक जी संसद का विश्वास होता था कि अटल जी जो कहेंगे वो देश के हीत में होगा और आज मैं मानता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी के लिए तो यह अपूर्णी अक्षती है इसकी पूर्टी कभी हो नहीं सकती परंटु देश के सार्वजनिक जीवन में भी अटल जी जैसे व्यक्तित्व के जाने से एक अपूर्णी अक्षती हुई है मुझे लगता है इसकी पूर्टी होना असंभव है अटल जी ने कई सारे मौकों पर चाहे वो इमर्जन्सी के खिलाब की लड़ाई हो चाहे कस्मीर में कस्मीर के लिए यूएन में आवाज बुलंद करनी हो चाहे दलगत रादनिती से उपर उठकर बंगलादेश की लड़ाई के वक्त स्टेंड लेना हो चाहे हिंदी को प्रमुकता से देश में फैलाव के लिए आगे ले जाना हो चाहे एक बैलेंस नेता एनाते समस्याओ का समाधान करने की दिसा में पुरे देश को समाधान देने हो अटल जी ने हमेशा भारतिय जनता पार्टी के सिर्फ नेता के एनाते काम नहीं किया सारवजनिक जीवन के एक देश भक्त नेताय नाते पुरे देश का मागदर्शन किया है आज मैं भारतिय जनता पार्टी की और से भारतिय जनता पार्टी के दुनिया भर में फैले करोडों कारेकरता और समर्थकों की और से गहरे दूख की समवेदना व्यक्त करता हूं और आज हम भारतिय जनता पार्टी के सभी कारेकरता संकल्पवान होते हैं कि अटल जी जो काम छोड़ कर गए हैं वो पार्टी के मिशन को हम आगे ले जाएंगे मित्रो अभी साड़े नौ बजे से अटल जी के अंतिम दर्शन के लिए यहां पर उनके निवास्तान पर ही व्यवस्ता की गई है सुबे साड़े साथ से साड़े आट बजे तक यहीं निवास्तान पर भी अटल जी के अंतिम दर्शन होंगे नौ बजे उनके पार्थीव सरीर को भाजपा मुख्याले छे ए दिन्दयल मार्ग पर ले जाया जाएगा और एक बजे उनकी अंतिम यात्रा निकलेगी और चार बजे राष्ट्रिय स्मूती स्थल पर उनके अंतिम संस्कार किये जाएगे मैं जानता हूँ व्यक्ति के जाने से विचार खतम नहीं होते हैं व्यक्ति के जाने से आंदोलन समाप्त नहीं होते हैं व्यक्ति के जाने से विचारदाराए उनके कर्तुत्व के गारण ज्यादा ध्रड होती है आंदोलन और पैने होते हैं हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारे करता अटल जी के आज दुखद निधन के अउसर पर देश को आगे ले जाने के लिए उन्ह एक बार संकल्पित होकर देश को आगे ले जाने का भारतिय जनता पार्टी का जो अभियान है उसको आगे बढ़ाएंगे इसका मैं देश को आस्वासन देता हूं अटल जी का परिवार भारती जनता पार्टी के कारेकरता और अटल जी के चाहने वाले दलों से भी उपर उठकर दुनिया भर में जो बिखरे हुए हैं सभी को ये दूख सहन करने की परमात्मा सक्ति दे ऐसी परमात्मा से प्रात्ना करकर मेरी वाने को दिराम देता हूं धन्यवाद